तो let's start the meeting, meeting start करते हैं, ठीक है। क्या टॉपिक लें आज आप लोग खुद बता दो, क्योंकि मैंने पर्सनली कोई टॉपिक चूज़ नहीं किया है आज के लिए। कोई किसी टॉपिक पर डाउट है या कुछ प्रॉब्लम है?
हाँ, स्विंग स्विंग ट्रेडिंग कैसे करते हैं? स्विंग ट्रेडिंग।
ठीक है, वो भी देख लेंगे। और और कोई डाउट smart money concept से रिलेटेड या किसी कंसेप्ट पे डाउट है तो बताओ।
वो वाला जोन बता दीजिए ना जिसपे आप बोले थे मार्क।
ठीक है, वो कौन सी स्क्रिप्ट थी आपकी जिसमें जोन बताना था?
हाँ, फोर आवर वाला शायद, एक सेकेंड।
हाँ वो एक मिनट, ठीक है, C H F J P Y का एनालिसिस कर लेते हैं आपके सामने ही। ये रहा, ठीक है। जो आपका वैसे जोन जो था परफेक्ट था, जिसमें मैंने फोर आवरली वाला कहा था, वो कौन सा है? हाँ, वो C H F J P Y का फोर आवरली जोन आपने थ्री आवरली में मेरे को ड्रॉ करके दिया था, ठीक है। डेली में तो आपको दिख रहा है कि ट्रेंड पूरा बुलिश है, ठीक है, ओके, ट्रेंड बुलिश है तो परफेक्ट। आपने demand मार्क किया था तो यस, इसमें demand ही मार्क होगा, हम बुलिश जाने का ट्राई करेंगे क्योंकि डेली हमको बताता है कि मार्केट में ट्रेंड क्या चल रहा है, किस साइड को हम ट्रेड ले सकते हैं, ठीक है। तो डेली में परफेक्टली सीधे थ्री आवर चलते हैं, फोर आवरली बाद में दिखाऊंगा आपको क्योंकि क्या मिस्टेक आपने करी थी मैं वो बताने वाला हूँ, ठीक है। थ्री आवरली में आपने जोन मार्क किया था, आपने कौन सा जोन मार्क किया था? आपने इस एरिया पे जोन मार्क किया था, बहुत परफेक्ट जोन मार्क किया था, लिक्विडिटी ग्रैब जोन मार्क किया था, ये लो, ठीक है, लिक्विडिटी ग्रैब जोन मार्क किया था, बट आपने यहाँ पर एक तरीके से फुल ऑर्डर फ्लो मार्क किया था ये, ठीक है। ये भी मार्क कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है इसमें, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जो ब्लैक कैंडल है वो अगर आप देख सकते हो वो हमारी इसके अंडर है, ठीक है, क्या कह सकते हैं, इनसाइड कैंडल के अंदर, ये देखो, ठीक है। तो इस केस में हमारे पास दो केस होते हैं, या तो हम इसको छोटे टाइम फ्रेम में जाके और रिफाइन कर लें, या एक टाइम फ्रेम शिफ्ट करके, ठीक है, हायर करके हम इसको जोन को और प्रॉपरली देख सकते हैं कि आखिर यहाँ पर जोन कैसा फॉर्म हुआ है, ठीक है। इस केस में जो थ्री आवरली का जोन है, अगर मैं पर्सनली बोलूँ तो मुझे थोड़ा कंजस्टेड सा लग रहा है, मुझे मज़ा नहीं आ रहा है इस जोन में, ठीक है। इम्बैलेंस है, लिक्विडिटी ग्रैब है, ये बहुत परफेक्ट है, एक एक्सट्रीम जोन टाइप मेरे को दिख रहा है, तो ये चीज़ें बहुत अच्छी हैं। जोन यहाँ पर जो फॉर्म होगा बहुत अच्छा होगा, ठीक है। टू आवरली चलते हैं इसमें एक बार, ठीक है, टू आवरली में देखते हैं। यस, टू आवरली में अगर हम इसको थोड़ा रिफाइन करें तो कोई इनसाइड कैंडल तो मुझे नज़र नहीं आ रही है, बट इसको हम थोड़ा रिफाइन कर सकते हैं यहाँ तक, ये अभी के लिए, ठीक है, थोड़ा और रिफाइन हम इसको कर सकते हैं। बट जो मैंने आपको कहा था फोर आवरली में जाके देखो, क्योंकि थ्री आवरली में अगर एरिया कंजस्टेड है, चार से पाँच कैंडल बन रही हैं, तो फोर आवरली में कैंडल्स कम हो जाएंगी, और कैंडल्स कम हो जाएंगी तो कंजस्टेड एरिया जो आपको दिख रहा है, जहाँ चार पाँच कैंडल का एरिया आपको दिख रहा है, वो कम कैंडल्स का एरिया दिखेगा, तो उसमें जोन मार्क करना जो होगा ईजी होगा। अब देखो, अब यहाँ पर आप समझो, तो इस केस में हमने जो तरीके से जोन मार्क किया था, अब फोर आवरली में अगर हम मार्क करेंगे तो फोर आवरली का जोन भी यहाँ पर इनसाइड कैंडल में है, ये देखो फोर आवरली का जोन भी हमारा इनसाइड कैंडल में है, ठीक है। तो ये दोबारा प्रॉब्लम हो गई यहाँ पे, ठीक है, दोबारा प्रॉब्लम हो गई। अगर थ्री आवरली भी इनसाइड कैंडल में है, फोर आवरली भी इनसाइड कैंडल में है, इनसाइड कैंडल के अगर जोन्स मार्क करने तो हमेशा ऐसे मार्क करते हैं, या तो फुल आप जो मदर कैंडल है, जो बाहर वाली बड़ी कैंडल होती है, उसको फुल मार्क कर लो, ठीक है, एक तरीका हमारे पास ये होता है। दूसरा तरीका हमारे पास होता है जो नेक्स्ट बेबी कैंडल है उसके हाई से लेके, लेकिन स्टॉप लॉस हमेशा मदर कैंडल के नीचे ही रहेगा, ठीक है। तो इस केस में फोर आवरली का जोन कुछ बन रहा है, वो भी मुझे कुछ मज़ा नहीं आ रहा है, तो डे थ्री आवरली और फोर आवरली के जोन में मज़ा नहीं आया, ठीक है। डेली का ठीक है, डेली का ठीक है, डेली में भी हम ट्रेड ले सकते हैं। तो सीधे चलते हैं टू आवरली में, जहाँ पर हमको सही लगा था जोन, जहाँ पर हमको लग रहा था हाँ यहाँ से प्राइस रिएक्शन देगा, तो वहीं चलते हैं, ठीक है। ये लो, तो अभी इस केस में परफेक्ट जोन हमारा होगा, इस कैंडल को ले लो आप, ये वाली कैंडल को, इसने प्रीवियस कैंडल की लिक्विडिटी भी ग्रैब करी है। देखो प्रीवियस कैंडल की ओवरऑल जो स्ट्रॉन्ग लो की लिक्विडिटी है वो ऑलरेडी ग्रैब्ड है, प्रीवियस कैंडल की लिक्विडिटी ग्रैब करी है हमारे जोन कैंडल ने, ठीक है। तो बहुत परफेक्टली टू आवर में दिख रहा है, थ्री आवर की जगह हम टू आवर में शिफ्ट होकर इसको जोन को प्रॉपरली मार्क कर सकते हैं। तो इसीलिए मैंने आपको कहा था फोर आवरली में शिफ्ट हो, क्योंकि देखो किसी भी टाइम फ्रेम में आपको कैंडल समझ नहीं आ रही है, जोन समझ नहीं आ रहा है भाई कहाँ ड्रॉ करूँ, तो कुछ नहीं करना होता है, टाइम फ्रेम शिफ्ट करके देखो, देखो उसी एरिया पे मार्क करना है। ये नहीं कह रहा हूँ कि एरिया पूरा चेंज कर देना है जोन का, ठीक है, जोन उसी एरिया पे मार्क करना है, बट ट्राई करना है एक परफेक्ट जहाँ आपको समझ में आ रहा है उस जोन को ट्राई करो, ठीक है। अब टू आवरली मुझे समझ में आ रहा है कि यहाँ पर ये एरिया बन सकता है एज अ जोन डिमांड, ठीक है, बट फोर आवरली थ्री आवर में थोड़ा बहुत कन्फ्यूजन मुझे नजर आ रहा था, तो तभी मैंने आपसे कहा था थोड़ा शिफ्ट करना जोन को, ठीक है। अब आवरली में भी देखो, अब आपको थोड़ा परफेक्ट नजर आएगा कि हाँ यहाँ पर कुछ है, ठीक है। तो ये एरिया जो है यहाँ पर ये एक ट्रेडेबल एरिया है, ये एरिया, ठीक है। यहाँ से जो हमारी ट्रेड बनेगी वो परफेक्ट बनेगी। अब प्रीवियस डिमांड ऑलरेडी मिटिगेटेड है, ये देखो, ठीक है। अब जैसे जैसे हम छोटे टाइम फ्रेम में आप बड़े टाइम फ्रेम में शिफ्ट होते जा रहे हैं, टाइम फ्रेम शिफ्ट करते जा रहे हैं, हमको क्लियर स्ट्रक्चर नजर आ रहा है। ये दे हमको ये भी नजर आ रहा है कि ऑलरेडी प्रीवियस डिमांड्स जो है मिटिगेटेड हैं, तो एक परफेक्ट एंट्री। हाँ ये लिक्विडिटी ऑफ कोर्स लिक्विडिटी बनेगा क्योंकि कोई लो है नहीं है, ठीक है, एक नॉर्मल लो है जिसने कोई लिक्विडिटी ग्रैब नहीं करी, कोई जोन टैप नहीं किया, तो ये ऑलरेडी ये लिक्विडिटी एरिया है, लिक्विडिटी लो है, ये ग्रैब होता है परफेक्टली और हमको डिमांड पे एंट्री मिलती है, ठीक है। समझ में आया राजू भाई? आपने ही पूछा था शायद ये डाउट मेरे को,
हाँ एक बार अगेन रिपीट कीजिएगा इसको।
क्या पूरा शुरू से?
हाँ हाँ हाँ।
तो आप अब अरे अब देख नहीं रहे थे क्या?
देख रहे थे बट जो है ना इसमें कुछ आ ही नहीं रहा था, मुंह छोटा।
अरे भाई मैं नॉर्मल सा एक चीज़ आपको बता रहा हूँ कि देखो जब भी आप जोन मार्क करते हो, जैसे आपने थ्री आवरली का जोन मार्क, आप म्यूट कर लो क्योंकि पीछे से वॉइस आ रही है ना, ठीक है। तो कोई भी आप अगर जोन मार्क करते हो तो उसमें जस्ट ऐसा करना है, अगर थ्री आवरली में आपको जैसे इस एरिया पे है, ठीक है, एक मिनट, थ्री आवरली का आपने जोन मार्क करके मुझे भेजा था इस एरिया पे, ये वाला एरिया, ठीक है, इस एरिया पे आपने मेरे को थ्री आवरली का जोन मार्क किया था, तो इस केस में मुझे ऐसा नज़र आ रहा था कि इनसाइड कैंडल के अंदर आपको जोन जो है वो फॉर्म हो रहा है। तो इस केस में अगर हम पूरा अगर अगर हम पूरा जोन मार्क करने के चलेंगे, ठीक है, तो ऑलरेडी जोन है जो लिक्विडिटी ग्रैब किया है, लिक्विडिटी ग्रैब किया है, ये हमारा परफेक्ट है, ठीक है, अच्छा जोन यहाँ पर बनेगा। और एक डेली टाइम फ्रेम में अगर हम ट्रेंड को चेक करें, ठीक है, डेली टाइम फ्रेम में ट्रेंड को चेक करें तो बुलिश है। हमको ऑफकोर्स एक अगर ट्रेड लेनी है तो बुलिश साइड के ट्रेड्स लेनी है। डेली के डिमांड्स अगर देखें तो वो भी मिटिगेट हो रहे हैं, ठीक है। तो प्रॉपर एक स्ट्रॉन्ग क्लियर अप ट्रेंड चल रहा है। थ्री आवरली में मेरे को अपने जोन मार्क करके भेजा था यहाँ पे, ठीक है, तो वो एक मदर कैंडल के अंदर दिख रहा था, तो उस केस में हम या तो पूरी फुल मदर कैंडल को जोन बनाएंगे, ये है पूरी मदर कैंडल को, बट मैं प्रेफर करता हूँ कभी भी ग्रैब जोन या स्वीप जोन्स मिलते हैं तो क्योंकि जाना तो हमको यहाँ पर कंफर्मेशन है, देखो क्योंकि स्टॉप लॉस मेरे ख्याल से बहुत बड़ा मिलेगा, ये देखो बहुत बड़ा मिल रहा है, फिफ्टी पिप्स का मिल रहा है, तो जाना तो ऑन कंफर्मेशन ही है, बट जोन मार्किंग आपको सिखा रहा हूँ कि यही चीज़ आपके साथ छोटे टाइम फ्रेम में भी हो सकती है, तो उस केस में क्या करना है मैं वो बता रहा हूँ, ठीक है। तो मैं प्रीफर करता हूँ कि जो ग्रैब कैंडल है पूरी, ठीक है, उसको मैं पूरा कवर कर लूँ, ग्रैब को पूरा कवर कर लूँ, ठीक है। तो थ्री आवरली में मदर कैंडल के अंदर हमारा जोन था, तो थोड़ा मेरे को कंजस्टेड एरिया लग रहा था, तो मैंने कहा था आपसे फोर आवरली में शिफ्ट हो जाओ। फोर आवरली में अगर हम शिफ्ट होंगे तो सेम केस है थ्री आवरली जैसा ही, इसमें भी मदर कैंडल के अंदर जो हमारा डिमांड है वो फॉर्म हो रहा है। तो मदर कैंडल के डिमांड सभी हम ट्रेड करते हैं, दो हमारे पास तरीके होते हैं, या तो फुल मदर कैंडल को हमको मार्क करना होता है, या हमको बेबी कैंडल के ओपन से मतलब हाई से मार्क करना होता है जोन को। बट स्टॉप लॉस हमेशा जो मदर कैंडल, जो बड़ी कैंडल है उसके नीचे ही रहना चाहिए। कभी भी आपको ये नहीं करना जोन ऐसे मार्क नहीं करना, सिर्फ बेबी कैंडल मार्क कर ली, इनसाइड कैंडल जोन मार्क कर लिया, ये चीज़ नहीं होती है। स्टॉप लॉस जो होता है हमेशा वो मदर कैंडल के लो के नीचे ही होता है, ठीक है। एंट्री आप थोड़ी सी रिफाइन कर सकते हो, नीचे ला सकते हो। कभी भी ध्यान रखना, जोन रिफाइनमेंट अगर हम करते हैं किसी बड़े टाइम फ्रेम से छोटे टाइम फ्रेम में जोन शिफ्ट करते हैं या छोटा करते जाते हैं जोन को, तो स्टॉप लॉस कभी ऊपर नहीं आता है, स्टॉप लॉस वहीं रहता है, एंट्री जो होती है वो नीचे आती है, उसको कहते हैं हम रिफाइनमेंट। अगर आप एंट्री जैसे मान लो एक एग्जांपल ले लो, ये आपका फुल जोन है यहाँ पे, ठीक है, ये कोई बड़े टाइम फ्रेम का जोन है, इसमें आप ये नहीं करोगे, आप एंट्री यहाँ पर ले आओगे, एंट्री यहाँ पर ले आई, एंट्री वहीं है आपकी, स्टॉप लॉस यहाँ है, तो ये बड़े टाइम फ्रेम का जोन ये वर्क नहीं करेगा, ठीक है, क्योंकि मोस्ट प्रोबेबली जोन अपने फिफ्टी परसेंट के नीचे से आके एंट्री दे सकता है, ठीक है, तो उस केस में आप ट्रैप हो जाओगे। तो ट्राई करना जो स्टॉप लॉस होते हैं रिफाइनमेंट के समय वो स्टैक रहें, मतलब जहाँ पर हैं वहीं रहें, एंट्री आपकी नीचे आते जाए, एंट्री नीचे आते जाए। तो ये चीज़ ऐसे करके रिफाइनमेंट करते हैं। वहीं इस केस में भी ये मदर कैंडल में एंट्री नीचे हम ला सकते हैं, बट जो स्टॉप लॉस है वो मदर कैंडल के लो के नीचे रहेगा। तो थ्री आवरली से फोर आवरली शिफ्ट हुए थे हम, हमको कुछ नज़र नहीं आया था, सेम कैंडल थी। तो टाइम फ्रेम शिफ्ट करेंगे, थ्री आवरली का जोन आपने भेजा, टू आवरली देखते हैं। देखो अब टू आवरली में आपको बहुत क्लियर नजर आएगा, प्रीवियस लिक्विडिटी ग्रैब्ड है, ठीक है, प्रीवियस जो लो की है वो लिक्विडिटी ग्रैब्ड है। और एक और बहुत स्ट्रॉन्ग चीज़ मुझे दिख रही है, प्रीवियस ऑलरेडी एक स्ट्रॉन्ग जो डिमांड था वो मिटिगेट हुआ है। अब इस केस में इसको रीड करने का ट्राई करो, हुआ क्या, प्राइस ने डिमांड बनाया, प्रीवियस लिक्विडिटी ग्रैब करी, स्ट्रॉन्ग इंबैलेंस दिया, अप मूव दिखाया। अप मूव दिखाने के बाद एक लो क्रिएट किया, लो ने कोई इम्बैलेंस फिल नहीं किया है, लो ने कोई जोन टैप नहीं किया है, लो ने कोई भी लिक्विडिटी ग्रैब नहीं किया है, बस जस्ट अप मूव दिखा दिया हवा में, ठीक है। तो ये एरिया एज अ लिक्विडिटी हमारा ट्रीट होगा। तो ठीक है, सेम ऐसा ही हुआ, हमारा ये जो एरिया था वो एज अ लिक्विडिटी ट्रीट हुआ यहाँ पे, ठीक है। और लिक्विड ट्रीट हुआ, जैसे लिक्विड ट्रीट हुआ तो हमारा ये अनमिटिगेटेड डिमांड था, क्योंकि आप देख सकते हो कोई भी नेक्स्ट कैंडल ने नेक्स्ट कैंडल ने इसको टैप नहीं किया है, तो अभी भी ये अनमिटिगेटेड है, ठीक है। टैप कब हुआ है, जब इसकी लिक्विडिटी ग्रैब हुई, लिक्विडिटी ग्रैब हुई, टैप हुआ और अप मूव आया। अब जैसे ही डिमांड पर प्राइस टैप हुआ तो हम लास्ट अनमिटिगेटेड दोबारा ढूंढेंगे। क्यों ढूंढेंगे, क्योंकि डिमांड ने ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर किया है। देखो अभी आपको फोर आवरली में नजर आएगा, ये देखो ये हमारा ब्रेकआउट स्ट्रक्चर किया है, ठीक है। डिमांड ने ब्रेकआउट स्ट्रक्चर किया है, तो यहाँ पर हमको जो मिलेगा ये एक एक्सट्रीम एरिया है, डिस्काउंटेड एरिया है, तो यहाँ पर से हमको एंट्री मिलेगी। तो टू आवरली में ही दोबारा चलते हैं, क्योंकि थ्री आवरली और फोर आवरली में मुझे जोन में मज़ा नहीं आया था, इनसाइड कैंडल टाइप नज़र आई थी, तो मैं ट्राई करूँगा किसी और टाइम फ्रेम मार्क करने का, ठीक है। बट जोन वही रहेगा, जोन जो यहाँ पर बन रहा है वही रहेगा। अब टू आवरली को आप देखो, टू आवरली में ये कि मदर कैंडल थी, बट इसका ऑलरेडी ब्रेक हो चुका है, ठीक है, ऑलरेडी ब्रेक हो चुका है। तो एक तरीके से ये मदर कैंडल नहीं है, क्योंकि ऊपर से भी इसका लिक्विडिटी ली गई है, तो लिक्विडिटी ले ली गई है तो ऑलरेडी ये मदर कैंडल का जो हाई है वो ब्रीच हो चुका है, तो इस केस में ये मदर कैंडल नहीं है। अब ऑलरेडी जो स्ट्रॉन्ग लो है वो उसकी लिक्विडिटी ग्रैब हो चुकी है, ठीक है। प्रीवियस कैंडल जब भी जोन हमारा फॉर्म हो रहा है, ये ग्रीन कैंडल हमारी लास्ट अनमिटिगेटेड है ना, तो उसके प्रीवियस कैंडल्स की लिक्विडिटी भी ग्रैब्ड है। अब लिक्विडिटी यहाँ की भी ग्रैब्ड है, स्ट्रॉन्ग हमको इम्बैलेंस दिख रहा है, इम्बैलेंस का हो गया एफवीजी कह लो, फेयर वैल्यू के, दोनों सेम है, कोई भी डिफरेंस इनमें नहीं होता है, ठीक है। तो ये देखो, तो अब इस केस में जो आपने थ्री आवर का मेरे को जोन मार्क किया था वो आप मार्क करके कुछ ऐसा कर सकते हैं, ये लो, ठीक है, तो वो आपके लिए एक सेफर साइड के लिए रहेगा। तो थ्री आवरली का जो आपने जोन मार्क किया था वो थोड़ा मेरे को कंजस्टेड टाइप लग रहा है, तब मैंने कहा ये देखो, अब आप इस जोन को कुछ मार्क करोगे तो थोड़ा मज़ा सा नहीं आ रहा है, ठीक है। बट अब अगर इसी जोन को आप टू आवरली में देखोगे तो आपको लग रहा है हाँ यहाँ पर कुछ है ट्रेड करने लायक, ये देखो, ठीक है। तो मैं यही बोल रहा था कि कैसे हम टाइम फ्रेम शिफ्ट करके अपने जोन्स को स्ट्रांग बना सकते हैं। जरूरी नहीं है आपको किसी टाइम फ्रेम में कैंडल या डिमांड सप्लाई मार्क करना नहीं आ रहा है तो उसी टाइम फ्रेम पर लगे रहो, टाइम फ्रेम को शिफ्ट करते जाओ, किसी और टाइम फ्रेम आपको नज़र आएगा कुछ ना कुछ, ठीक है। तो अगर हम डेली भी देखें तो एक अनमिटिगेटेड विक को हमने ऐसा जोन मार्क किया, टू जोन तो हमने टू आवरली मार्क किया है, बट डेली में भी परफेक्ट अनमिटिगेटेड विक जो है वो हमारी मार्क हुई है यहाँ पे। तो ओवरऑल जोन देखा जाए तो बहुत स्ट्रॉन्ग लग रहा है मुझे, ये ट्रेडेबल जोन है, ट्रेड हो सकता है इस जोन से, ठीक है। और कोई डाउट किसी को? Single candle order block, okay, any more doubts? कोई और डाउट?
भाई इंट्राडे के लिए स्टॉक सिलेक्शन कैसे करते हो?
ठीक है, इंट्राडे के लिए स्टॉक सिलेक्शन कैसे करते हैं? देखो सबसे पहले इंट्राडे में अगर आपको स्टॉक्स सिलेक्ट करने या ट्रेड करने हैं तो ट्राई करो हाई वॉल्यूम स्टॉक्स में, जैसे एच डी एफ सी बैंक है, रिलायंस है, आई सी आई सी बैंक है, इनमें जो वॉल्यूम होता है थोड़ा अच्छा होता है और स्ट्रॉन्ग होता है, ठीक है। तो याले ट्रेड ट्राई करो, ट्रेड कर सकते हो आप, ठीक है, याले जोन ट्रेड कर सकते हो। दो तरीके होते हैं, दोनों को आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। ये जैसे मैंने तो मैंने तो पूरे सेक्टर्स करके बनाया है, बैंक निफ्टी में मेरे को ये सेक्टर्स मिलते हैं तो मैंने पूरे सेक्टर्स करके मार्क किया है, ठीक है। फिफ्टीन मिनट से ज़्यादा का देखने की ज़रूरत नहीं है यहाँ पे, ठीक है। अगर हम बैंक इसको देखें पी एन बी बैंक को, ठीक है, तो इस एरिया पे मुझे एक स्ट्रॉन्ग डिमांड दिख रहा है इस एरिया पे, आपको दिख रहा होगा कितना स्ट्रॉन्ग अपमूव आया है इस डिमांड से, ठीक है, और प्रीवियस लिक्विडिटी इसने ग्रैब की है और ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हम लोग को दिख ही रहा है कि प्रॉपर हुआ है, ठीक है। तो एक स्ट्रॉन्ग डिमांड है यहाँ पे, ठीक है। अगर हमको इस डिमांड को ट्रेड करना है, क्योंकि हम स्टॉक्स ट्रेड कर रहे हैं, तो बैंक निफ्टी भी, या आप कह सकते हैं पीएस निफ्टी पीएसयू बैंक, दो इंडेक्स हैं, दोनों में से कोई भी को अपने स्ट्रॉन्ग डिमांड पे होना चाहिए। देखो पीएसयू बैंक्स में ऐसा मूव आया है, निफ्टी पीएसयू बैंक का चार्ट चेक करते हैं, ठीक है। पीएसयू बैंक का क्या है, हम्म ये निफ्टी पीएसयू बैंक है। देखो सेम, ये देखो यहाँ पर भी सेम हमारा कुछ डिमांड फॉर्म हुआ है, ये एरिया जहाँ से हमको अपमूव देखने को मिला था, ये एरिया। तो अगर जिस समय पंजाब नेशनल बैंक हमारे डिमांड पे आता है, तो अगर उस वक्त most probably C N X P S U banks भी अपने डिमांड पे है, तो बहुत परफेक्टली वर्क करेगा हमारा पंजाब नेशनल बैंक। अगर बाई चांस ऐसा होता है कि पंजाब नेशनल बैंक तो हमारे डिमांड पे आ रहा है, बट ये स्ट्रॉन्ग डिमांड पे नहीं है और बेरिश दिख रहा है, चार्ट में बेरिशनेस नज़र आ रही है पी एस यू बैंक्स के, बैंक निफ्टी के, तो मोस्ट प्रोबेबली शायद पंजाब नेशनल बैंक भी वर्क ना करे। तो इसी तरीके से बहुत सारे तरीके होते हैं, आप एक सेक्टर्स को ले सकते हो, ठीक है। ये जैसे सेक्टर्स का मैंने अलग लिस्ट बनाई है, देखो सेक्टर्स 15 मिनट में चेक करते हैं एक बार, तो ये एरिया है। अगर रियल्टी का सी एन एक्स रियल्टी देखें, रियल स्टेट के स्टॉक्स जैसे डी एल एफ वगैरह हैं, ठीक है, ये एक स्ट्रॉन्ग डिमांड है निफ्टी रियल्टी में। अगर प्राइस यहाँ पर इस डिमांड पर टैप करता है हमारा, तो इस वक्त हम लोग अपने निफ्टी रियल्टी सेक्टर को चेक कर सकते हैं। निफ्टी रियल्टी सेक्टर में सबसे बेस्ट स्टॉक्स जो हमको मिलते हैं ट्रेड करने के लिए, जो भी अपने डिमांड पे आ रहे हैं, ठीक है। रियल स्टेट सेक्टर अपने डिमांड पे आ रहा है तो उसके स्टॉक्स भी डिमांड पे आएंगे, मोस्ट प्रोबेबली ऐसा होता है, ठीक है। तो जो स्टॉक आपको स्ट्रॉन्ग डिमांड पे ऐसा लगता है कि आया हुआ है या एंटर कर रहा है, तो उस डिमांड पे, उस स्टॉक पे एंटर कर जाओ, बहुत ईजीली आपको रिटर्न मिल जाएगा स्टॉक्स में। अगर ऐसा होता है कि आपको कोई स्टॉक डिमांड पे आ जाता है, ठीक है, बट रियल इस्टेट का जो सेक्टर है वो नहीं होता है डिमांड पे, या वो थोड़ा बेरिश नज़र आ रहा होता है, तो उस केस में थोड़ी प्रॉब्लम होती है ट्रेड करने में, तो इग्नोर करना चाहिए, ठीक है। जैसे दूसरा देखते हैं निफ्टी मीडिया है, अगर हम इसमें स्टॉक 15 मिनट देखो, 15 मिनट में मुझे उतना कुछ समझ नहीं आया, कहीं बहुत कंजस्टेड सा नज़र आ रहा है, बस एक ये डिमांड सा यहाँ पर दिख रहा है, तो इस केस में 15 मिनट में ही स्टिक नहीं रहूँगा और अपने जोन्स मार्क करने का ट्राई नहीं करूँगा, ठीक है। मैं 30 मिनट देखूंगा, 30 मिनट में देखते हैं कुछ नज़र आ रहा है, नहीं उतना कुछ खास मेरे को अभी भी नज़र नहीं आया, आवली देखते हैं, ठीक है, आवली देखते हैं। अब देखो यहाँ पर बहुत ज़्यादा कंजस्टेड है निफ्टी मीडिया सेक्टर, ठीक है। एक ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर तो ये दिख रहा है, ठीक है, उसके बाद कोई इतना मज़ा मज़ेदार मुझे ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर भी नज़र नहीं आ रहा है, एक ये है, ठीक है। दो ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर है, ये अनमिटिगेटेड विक है गैप वाली, ठीक है, इसको भी मार्क कर लेते हैं। अब इस केस में अब दो डिमांड्स हमको मिल रहे हैं, तो हमको ऑफकोर्स ही बात है निफ्टी मीडिया सेक्टर तो ट्रेड नहीं करना है, हमको मीडिया सेक्टर के स्टॉक्स ट्रेड करना है। अगर निफ्टी मीडिया इस डिमांड पे भी टैप कर जाता है, इस वाले डिमांड पे, ठीक है, क्योंकि ये भी गैप वाला डिमांड है जिसमें अच्छा खासा गैप बचा है प्रीवियस कुछ डेज का, ठीक है, तो इस केस में यहाँ पर अगर निफ्टी मीडिया टैप कर जाता है तो हम इसके स्टॉक्स देखते हैं, जील हो गया, सन टीवी हो गया, उनको देख सकते हैं। अगर वो हमारे डिमांड पे आते हैं सेम वक्त में जिसमें निफ्टी मीडिया आ रहा है, तो आराम से जील हमारा ट्रेड किया जा सकता है या निफ्टी मीडिया के स्टॉक्स हमारे ट्रेड किए जा सकते हैं। वैसे अगर हम किसी और सेक्टर को देखें, जैसे हमारा निफ्टी आईटी है, निफ्टी आईटी सबसे पहले सेक्टर मैं फिफ्टीन मिनट में ही करूँगा, ठीक है, फिफ्टीन मिनट में करूँगा। निफ्टी आईटी अगर बहुत स्ट्रॉन्ग है तो ये डिमांड वर्क कर जाएगा इसमें, ठीक है। ये डिमांड अभी के लिए इसको मार्क करते हैं। हम्म, और कुछ आवली में देखते हैं, फिफ्टीन मिनट में और कुछ नज़र नहीं आया, ठीक है, आवली में यही रहेगा और कुछ नहीं है इसमें, ठीक है। अगर हमारा निफ्टी मीडिया इस डिमांड पे आता है, ये वाले डिमांड पे आता है, और सेम वक्त में हमारा निफ्टी आई जैसे टीसीएस हो गया, एचसीएल टेक हो गया, ठीक है, इन्फोसिस हो गया, बहुत सारे स्टॉक्स हैं, वो भी सेम डिमांड पे हमारे टैप करते हैं, तो वो स्टॉक्स ट्रेड किए जा सकते हैं। बट सेम वही है, जैसे हम टीसीएस का एग्जांपल ले लेते हैं इसमें, ठीक है, टीसीएस का स्टॉक है, फिफ्टीन मिनट में अगर ये जोन है, देखो टीसीएस नहीं है ट्रेडेबल, देखो टीसीएस आपको दिख रहा है निफ्टी मीडिया स्ट्रॉन्ग है बट टीसीएस स्ट्रॉन्ग नहीं है, तो इस केस में सेक्टर से खोलो एक बार, टीसीएस, इन्फोसिस, हाँ इन्फोसिस भी ट्रेडेबल है, एचसीएल टेक, ऐसा कौन सा स्टॉक सेक्टर है जिसको हम ट्रेड कर सकते हैं जब हमारा निफ्टी आईटी डिमांड पे आए, वो चीज़ आपको देखना है। ज़रूरी नहीं है आप सारे के सारे स्टॉक्स ट्रेड करोगे, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे बेरिश भी होते हैं, बहुत सारे बुलिश भी होते हैं, ठीक है। तो इस केस में कहाँ ट्रेड बन सकता है हमारा जील, ये तो दूसरा सेक्टर आ गया, ठीक है। निफ्टी इन्फोसिस देखते हैं फिफ्टीन मिनट, एक मिनट एक मिनट, क्या ठीक है, निफ्टी इन्फोसिस का फिफ्टीन मिनट, हाँ कोई जोन है, यस एक जोन है यहाँ पे जो शायद हम छोटे टाइम फ्रेम में चेक करेंगे कैसा है। फाइव मिनट में चलते हैं। ओवरऑल नॉर्मल जोन है, उतना कुछ ज़्यादा स्ट्रॉन्ग भी नहीं कहूँगा मैं, क्योंकि ऑलरेडी एक लिक्विडिटी टाइप एरिया दिख रहा है मुझे, ठीक है। इस एरिया की लिक्विडिटी अभी भी पेंडिंग है, कुछ मेरे को स्ट्रॉन्ग सा यहाँ पर नज़र नहीं आ रहा है, ठीक है। तो ऑलरेडी मैं अभी इसको ट्राई नहीं करूँगा ट्रेड करने का, बट मूव देखूंगा या एक ट्राई कर लूँगा, स्कॉब एंट्री ले लूँगा। स्कॉब एंट्री में आगे बताऊँगा क्या चीज़ होता है, ठीक है। ऊपर से हम्म ये देखो फिफ्टीन मिनट टीसीएस और एचसीएल टेक, ठीक है, ये जोन था फिफ्टीन मिनट में, इसमें भी कुछ नहीं है, ठीक है। मतलब मैं एज ए एग्जांपल आपको बता रहा हूँ, देखो यहाँ पर मेरे को एम्फेसिस में जोन ठीक लग रहा है, फिर भी अगर जस्ट इसी टाइम ये आएगा नहीं हमारा, ये बहुत दूर है, हमारा ये जोन मोस्ट प्रोबेबली टैप होगा जब निफ्टी आईटी टैप करेगा, ठीक है। तो इस जोन को हम ट्रेड कर सकते हैं क्योंकि सेम टाइम में निफ्टी आईटी भी टैप करेगा, एम्फेसिस भी टैप करेगा, तो मोस्ट प्रोबेबली एम्फेसिस जो है वो मूव दिखाएगा बिकॉज ऑफ सेक्टर सपोर्ट। तो इसी तरीके से सेम केस स्विंग में भी किया जाता है। अगर आप स्टॉक्स में स्विंग ट्रेड करते हो, जैसे मैं करता हूँ, देखो अगर जो अभी मेरी ट्रेड्स हैं वो ये हैं, एग्जांपल मान लो वीकली में ही ज़्यादातर मेरे चार्ट्स मार्क होते हैं, जैसे महिंद्रा एंड महिंद्रा फाइनेंस है, ये फाइनेंस है, तो मैं ट्राई करूंगा जब मैं finance Mahindra and Mahindra finance मेरा इस पर आएगा, जोन पर आएगा, तो सेक्टर कैसा है। ऐसा नहीं कि सेक्टर बहुत ज़्यादा बेरिश है, वो बहुत ज़्यादा नीचे जा रहा है, तो महिंद्रा महिंद्रा फाइनेंस में मैं बुलिश साइड की ट्रेड ले रहा हूँ। तो ये इस केस में जितना भी स्ट्रॉन्ग जोन हो मोस्ट प्रोबेबली उसकी पावर हाफ हो जाती है, ठीक है। देखो और कोई है जैसे बायोकॉन लिमिटेड है, ये मेरे ख्याल से निफ्टी फार्मा का है, तो इसमें मेरे ख्याल से स्टॉक है वो है नहीं एंट्री, ठीक है। जैसे ये है जे एस डब्ल्यू एनर्जी, ये इलेक्ट्रिक है, इसका सेक्टर मुझे याद नहीं है, वो उसी समय देखूंगा जिस समय एंट्री आएगी, ठीक है। मैं ऐसा कोई स्टॉक दिखाता हूँ आपको जिसके जैसे ये देखो भारत पेट्रोल की आ रही है, ये हमारा शायद निफ्टी उसका है, क्या कहते हैं जिसमें रिलायंस आता है, जिस सेक्टर पे, कौन सा सेक्टर है पता है किसी को? निफ्टी एनर्जी है मेरे ख्याल से, या निफ्टी कॉमोडिटीज़ होगा, इन दोनों में से एक है, ठीक है। तो जिस वक्त मेरी ये एंट्री टैप होगी कल के दिन, इसको डेली में देखते हैं क्योंकि इसमें मैं एंटर करने वाला हूँ, मोस्ट प्रोबेबली इसमें मैं हंड्रेड परसेंट एंटर करूँगा, ठीक है। तो ये जो मेरा है, अगर ये मेरा जिस वक्त डिमांड पे टैप करेगा भारत पेट्रोल, तो उस वक्त निफ्टी कमोडिटीज़ या निफ्टी एनर्जी जिस भी सेक्टर में आता है ये, वो कैसा वर्क कर रहा है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है चेक करना, ठीक है। तो ये देखो भारत पेट्रोल, तो होप कर रहा हूँ आप लोग समझ रहे हो कि कैसे हम इंट्राडे और स्विंग को, क्योंकि स्टॉक्स तो सेम होते हैं, कैसे आप सिलेक्शन उनका कर सकते हो। इरफान भाई होप करता हूँ समझ में आया होगा कुछ, कैसे स्टॉक सिलेक्शन करना है, ठीक है। और कोई doubt?
Can you explain single candle order block?
Yes yes I will explain, just wait. और कोई डाउट्स आते हैं जिसमें hindi में एक्सप्लेन करना है तो मैं पहले वो करता हूँ, फिर आपका करूँगा, then I will explain you.
Okay.
ये देखो मैं बोल रहा हूँ कि पायरेटेड बुक शेयर मत करो, अब ये इसका रीज़न ये लोगों को समझ में आता नहीं है, ठीक है। अगर बाई चांस मान लो हमारी कम्युनिटी में कोई ऐसा हो जो ट्रेडिंग हब का मेंबर हो या शेयर करता हो, वो तो उसको बताएगा ना, तो कम्युनिटी अलग वो होगी, ऊपर से ये बंदा अलग फंसेगा, इस पर लीगल एक्शन लिया जाएगा क्योंकि ऑलरेडी ये पायरेटेड बुक शेयर कर रहा है, ठीक है। तो पर्सनली शेयर करो, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, बट ग्रुप्स में पायरेटेड एटलीस्ट मत डालो, ठीक है। मैं ये कह रहा था वो हंस रहे हैं, अब क्या बोला जाए।
हाँ, गौरव भाई,
हाँ अभिजीत भाई बताओ।
ये हम मार्जिन शॉर्ट करते हैं, जो मार्जिन का यूज करते हैं आउट ऑफ कॉल का बाय करके और एटीएम का ऑप्शन सेल करके, इनके सवार पॉइंट ऑफ व्यू जो है वो अ, अ, गलत होता है, तो बोलते हैं कि ऑप्शन सेलिंग में अनलिमिटेड लॉस होता है।
हम्म हाँ।
तो लॉस जो है वो कहाँ तक होता है? जो मार्जिन जो हमने मतलब बैंक निफ्टी का कॉल सेल किया है वहां तक का
नहीं नहीं ऐसा नहीं होता है।
हाँ मैं समझाता हूँ, ठीक है। एग्जाम्पल ले लेते हैं, निफ्टी ही खोलते हैं एक बार। आपने बैंक निफ्टी में बुलिश जाना है, ठीक है, तो इस केस में आप अगर ऑप्शन सेलिंग करना चाहते हो तो आप एक दूर एटीएम सेल करोगे, ठीक है। मतलब आपको अगर बुलिश जाना है तो आप क्या करोगे, ठीक है, अगर आपको निफ्टी में बुलिश जाना है तो आप पुट को सेल करोगे। पुट सेल मतलब कॉल बाय, इतना तो आप समझ रहे हो। पुट को अगर हम सेल कर रहे हैं और कॉल बाय कर रहे हैं वो एक चीज़ है। तो इस केस में आप, मैं प्रीफर करता हूँ जैसे निफ्टी 44,400 पे ट्रेड कर रहा है तो इस केस में मैं हल्का सा ओटीएम, ठीक है, पुट का ओटीएम सेल करूँगा, ठीक है, पुट का ओटीएम सेल करूँगा तो वो हो सकता है मेरा forty five thousand, forty five thousand का मैं पीई, पीई को सेल करूँगा। सॉरी सॉरी हम बुलिश जा रहे हैं ना, हम बुलिश जा रहे हैं तो मैं ट्राई करूँगा, हाँ 44, ठीक है, ये मैं इसको सेल करूँगा, ठीक है, पुट को, पुट को मैं यहाँ पर सेल करूँगा और इसको अगर मैं सेल कर रहा हूँ तो बहुत ज़्यादा ओटीएम बाय करूँगा। उसको मैं कर सकता हूँ 45,000 है तो 46,000 का ओटीएम, जिसकी वैल्यू कुछ पाँच रुपये दस रुपये, तो उससे क्या होता है जो हमारा 1 लाख का मार्जिन लगता है सेलिंग पे वो कम होकर 30,000 हो जाता है, ठीक है, 30,000, 28,000 ऐसा ही कुछ है, 35,000 मैक्सिमम इतना कुछ होता था, ठीक है। तो उस केस में ऐसे कुछ होता है। और एक और चीज़ इसमें होती है, ठीक है, और इसमें अनलिमिटेड लॉस की जो आपने बात करी, यस वो अनलिमिटेड हो सकता है, मार्जिन तक नहीं उससे ज़्यादा भी हो सकता है, लेकिन बट बहुत रेयर चांसेस, ठीक है। मान लो आपने जो ऑप्शन सेल किया है यहाँ पे, ठीक है, आप यहाँ से बुलिश हो मार्केट पे, ठीक है, आपने 45,000 का जो पुट है वो सेल कर दिया है, ठीक है, वो सेल कर दिया है, तो इसके उसकी वैल्यू जिस समय आपने सेल किया वो मान लो 50 थी, फिफ्टी, 50 थी। अब इस केस में 50 में आपने सेल किया, अगर मार्केट आप बुलिश हो, मार्केट नीचे ही जाने में लगाए, नीचे ही जाने में लगाए, तो ये वैल्यू बहुत ज़्यादा बढ़ते जाएगी, बढ़ते जाएगी, ये 500 भी पहुंच सकती है। तो जो आपने 50 में सेल किया है वो 500 में जाएगा तो आप अज्यूम नहीं कर सकते, उतना लॉस हो जाएगा, क्योंकि प्रॉफिट तो आप इस केस में 50 का ही 49 पॉइंट्स का ले रहे थे, क्योंकि वन वैल्यू 50 से 1 पहुंच जाएगी, 0 पहुंच जाएगी, तो आप उसको बेच दोगे, ठीक है, ऑलरेडी मतलब दोबारा बाय कर लोगे तो क्लोज कर दोगे इसको। बट इस केस में ये 500 भी आ सकता है 50 से। मान लो मार्केट में बहुत ज़्यादा बियरिशनेस आ गई, 45,000 का सी मतलब क्योंकि आपने पुट सेल किया है और मार्केट बहुत ज़्यादा गिरेगी तो पुट बढ़ेगा, ठीक है, लेकिन आपने सेल किया है तो उस केस में ये 50 से 500 भी जा सकता है या 1000 भी आ सकता है। जाते नहीं है मोस्टली, बहुत रेयर चांसेस में जाते हैं, बट पॉसिबिलिटी है, ऐसा नहीं कहेंगे पॉसिबिलिटी नहीं है, पॉसिबिलिटी है, कितना भी लॉस हो सकता है ऑप्शन सेलिंग में, लिमिट नहीं है, ठीक है।
Uh, Gaurav,
हम्म,
uh, Gaurav bhai, am I audible?
हाँ हाँ, आप बताओ।
अच्छा, ये, I'm, I'm trying to uh, uh, ask my question in English. I'm more comfortable.
Yes yes, okay, no problem.
Right. Uh, you were talking about uh, intraday stock selection and swing uh, stock selection.
Yes,
And talking about uh, s- uh, first looking into the, uh, corresponding sector uh, Nifty, Nifty Energy, for example, when we are trying to uh, understand, trying to choose uh, energy sectors.
Okay.
So, आपने कहा कि वो demand zone पे अगर वो प्राइस अगर आ जाएगी तो in that case we can go ahead looking for PSU banks in case of but tell me one thing while choosing a particular stock uh, important to see the Nifty of that particular sector or as well as Nifty and Nifty PSU Bank also, because at times, at times, you know, uh, Bank Nifty uh,
Yes. Hmm. Wait, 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 wait. I am getting confused. Wait. If you are talking about energy sector, so why you are saying about PSU banks?
correct.
I am getting confused in this.
No, but what I mean to say is there are times uh, when uh, Nifty and Bank Nifty, uh, they move in opposite directions. And in that particular case,
No, mo- no, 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 no. You are totally wrong here. Mostly, most probably 80% of the times, Nifty and Bank Nifty will give same moves. Okay, Nifty and B.
right, but uh, right, but in 20% of the cases when it does not move in the same direction, there are times, there are times when Nifty and Bank Nifty would move in the different direction.
Huh, yes, yes.
So in that case, uh, how do we go about select, selecting a particular stock on that given day?
So, see, if you are trading, let's take an example of Reliance. Okay, Reliance comes under Nifty Energy, I think, Nifty Energy sector. Okay, so if you are going, let's take a chart also of Reliance only.
Correct.
See, this is my chart of Reliance Industries. Wait, this is open in, will open in NSE. Okay, so this is my chart of Reliance. Now you can see that Reliance is trading under some demand. Means you can say that Reliance is in some demand zone.
Correct.
So if Reliance is tapping any demand, so we will try to go bullish from that demand.
Correct.
So for this case, the first thing you have to do is check the energy sector. Leave Nifty and leave Bank Nifty. First check the energy sector, because you know the market is rotational. I can, मतलब मैं कैसे समझाऊँ उसको, hindi में समझाता हूँ आपको कि जैसे ऐसा होता है ना, कभी गर्मियों का मौसम आता है, कभी सर्दियों का आता है, कभी बरसात का मौसम आता है, कभी ऑटम आता है, कभी स्प्रिंग आता है, ठीक है।
Hmm.
तो टाइम टू टाइम चेंज होते रहते हैं। तो same goes in sectors also. When sometimes Nifty energy will be totally bullish, despite market is bullish or bearish, it doesn't matter, ठीक है। निफ्टी एनर्जी बुलिश रहता है। कभी टाइम आता है फार्मा का, pharma is totally bullish, market कहीं भी जाए, कोई भी सेक्टर कहीं जाए, no problem, pharma is totally bullish. Sometimes times comes of Nifty auto, Nifty auto is, auto is highly bullish despite of any sector or any index. Okay, so in this case firstly you have to check is energy sector. Let's take an chart of energy sector also.
Okay, so this is energy sector. No, but see, energy sector is not in some strong, this is a good zone. I will not say this as a bad zone, but not too strong zone. Okay, because the extreme zone is here, so I will prefer trading this rather than this. Okay, so but Nifty energy is in demand zone, so we can try to trade Reliance, but check the corresponding or supporting sector first if you are trading Reliance, or take example if you are trading Punjab National Bank. So firstly you have to check the sector of Nifty PSU banks, not Bank Nifty. Firstly you have to check the sector of Nifty PSU banks, then you can go to Bank Nifty and Nifty you can want. Okay, so the first thing you have to do is you have to check the corresponding sectors, because Nifty Bank Nifty या कोई भी सेक्टर बेरिश हो सकता है, बट क्या पता जो आप पंजाब नेशनल बैंक ट्रेड कर रहे हो, ठीक है, वो क्या पता बहुत बुलिश हो, ठीक है। जैसे take an example, I have a good example for you in this case, check Nifty IT. थोड़े समय पहले निफ्टी आईटी बहुत ज़्यादा बियरिश था, अगर आप यहाँ से देखोगे, ये देखो निफ्टी आईटी बहुत ज़्यादा बियरिश था, see this, but check the same zone in Nifty. Is Nifty bearish here? No, not that much, but Nifty IT is very very bearish. See, from I think January 2022, January 22, but yes, Nifty is not that much bearish as compared to Nifty IT. So इस केस में निफ्टी आईटी में हम पुट बाय कर सकते हैं ऑप्शंस में, ठीक है, रिस्पेक्ट ऑफ मार्केट। बट वही मैं कहना चाह रहा हूँ आपसे कि firstly you have to check the corresponding sector. If you are trading PSU banks, so check the PSU bank sector, then go for Bank Nifty and Nifty. If Bank Nifty Nifty will support, it's awesome, well and good, but if they didn't support, but your sector is totally supporting you, so you can go for trade. Leave Nifty and Bank Nifty, you can go for trade if sector is highly supporting you, then only. Okay.
Okay भाई, समझ में आ गया, thank you.
Hmm, okay, okay. और किसको डाउट? अभिजीत भाई, जो आपका डाउट था आपको समझ में आया? आपने कुछ पूछा था शायद। Okay, so let's take an next doubt of scope entry model, or you can say single candle order block, or you, there are many names. You can say liquidity grab entry model, you can say scope entry model, single candle order block. Okay, all names are same, don't get confused. I personally say liquidity grab entry model or sweep entry model. I don't use name scope entry model because when I learned SMC, okay, then we say that grab entry or sweep entry only. We don't say use scope. It is a new fancy name, okay, so we don't use that. So I use only grab entry model or sweep entry model. So how we use this entry model? This is very good entry model for confirmation also. Okay, if you are going very aggressive in any, you can say any trade, but you You have to do, you want to do confirmation entry. So in this case, what you have to do, you can try scope entry model, because confirmation CHoCH entry, I am saying lower time frame CHoCH, that, that is confirmation, that is too far. So you can use scope entry model, or you can say grab or sweep entry model. So I will explain this, how we use this entry model. Okay, see, for example, take it here. Let's take an example. Market in is in strong demand. See, let's take an example. This is a strong demand. Wait, market is trading in strong demand. So let's shift to 15 minute only. Firstly, what market will do? Let's take a dummy example first. First, market will tap that. Okay, market will then give up move. After tapping that our demand, market will again give some up move. Then again market will come again to sweep this, sorry, grab this low. See, market grabbed this low. Then we have to play with candles here, not that rally or something else. We have to play with candles here. So let's take an example. This is the our black candle. This one, this is a black candle. This is a candle which grabbed the previous liquidity. This one, this one liquidity is grabbed by like this candle. Okay, so in this case, when next candle will close above grab candle, remember, keep in mind, when next candle will close above grab candle, then our entry will be valid. Okay, see in this case, okay, if you can see this case here, price broke the low high of grab candle. This is a grab candle. This looks like this. This is the grab candle. Price broke the high of uh, grab candle. Then the next candle only can also give us entry, and after some time also we can get the entry. We can get the entry anytime. So this is how we use scope entry model. I don't worry, I will explain some more examples here. Okay, so let's do one thing. Let's take our community group only. I have shared many, many, many charts on this model. Okay, see here, but this is not a grab entry. Okay, these are grab zones. These are not, this is not grab entry. Grab entry is something else, but this here, this is grab zones, because I am already trading in liquidity grab zones, liquidity free zones, you can say. Okay, so let's check charts only. Okay, let's go in 5 minute or 3 minute. Let's take an example here. Or I have a good example in Fin Nifty too. Let's check Fin Nifty. This is, ah yes, this is our demand. Okay, this will be our demand. Let's take an example of how we will do scope entry here. So this is our demand. We have to try confirmation from this demand. This is liquidity, of course, because price has not tapped the demand till now. So this is a liquidity, or you can say engineering liquidity in fancy words. Okay, so this is a liquidity. Okay, then what price is doing? Let's check this. Go, let's go in 3 minutes. Okay, So price broke the structure, price broke the structure. Okay, wait one minute. Okay, I am having a call right now. So let's take an example. We are taking that this, this was 15 minute was our higher time frame zone. Price didn't tap here, so this will be a proper liquidity. Price tapped the zone, but let's wait. Price has not given a sweep here, sorry, grab here. Price has broke the structure. So again, let's shift to some smaller time frame. Okay, so let's shift to 1 minute now. Okay, I think here scope entry was not valid, I think, because price has not grabbed the liquidity here, price has broke it. Okay, and again, again this is a grab entry. Here you can see the price grabbed the previous liquidity by this black candle, and this green candle is made it valid, made the zone valid by this green candle. Okay, so in this case this zone is valid, this black candle is valid, and this will give entry. See here, the price gave entry here, this one. Okay, like this we do. And one more example I got it, बहुत अच्छा example है. See, price grabbed liquidity, previous liquidity. Okay, price grabbed previous liquidity, and next candle closed above grab candle, check. Okay, next candle grow close above grab candle. Now this is a valid demand. So what we will do here, we will mark, mark our demand here like this. We will mark our demand, and of course the entry was very very good. See this. So this is only the grab model, sorry, or you can say scope, scope model. Okay, like this. See, I think you are getting what I am trying to say. Okay, see here, this was also a grab entry model. Price swept previous liquidity, next candle closed above this, sorry, closed below this. So this will be a valid entry, but it didn't trigger. It triggered here, and see the move. Okay, this is how we use grab model or sweep model. This is was sweep because price has swept the sell side liquidity, and this was grab. You can see if you are trying to go bullish, then it will be grab, and if you are trying to go bearish, then it will be sweep, or you can say scope also, it doesn't matter. Okay, let me show you some more examples here. Let's go in 5 minute. Okay, or 15 minute. Hmm. Where price didn't tap it, or we can use full order flow because it is a mitigated candles, all are mitigated. We have the imbalance above this candle, so we can mark the full order flow. Now we will see how the entry is here, how we got the entry. Okay, let's see this. See here, What price has done? Price है has didn't tap this, price didn't tap the zone, so this will be a liquidity. Now what price has done? Price grabbed this liquidity and tapped in our zone. See, price tapped in our zone. Now what happened here? Candle closed above this grab candle. So if price is closing above grab candle, see here it happens in this green candle closed above this one, so this will be our valid demand to enter. But we didn't got entry unfortunately, or I think we didn't got, we got entry because I have shared this zone. I remember I have shared this zone, that's why I came in Fin Nifty only to explain. See, it happened here. See, price grabbed the previous liquidity, and so this will be our zone, this, because price closed above grab candle, so this will be our zone. And see how we got the perfect entry here. See this one. Okay, I think you are getting what is scope entry model. You can up, try to apply this in charts and you will get it how we use it. See, this is how we trade with scope entry model. This is very very fast entry, you can say. एक ही मिनट में एंट्री मिल सकती है। ओके, एक ही मिनट में नेक्स्ट कैंडल में ही एंट्री मिल सकती है। So this is very very fast entry model. So you have to learn this entry model very very closely, और I can you can say perfectly. बहुत अच्छे से सीखना पड़ेगा तभी इसमें परफेक्ट बन पाओगे, because this is something which can create a problem also. Because अगर आपको एंट्री करनी नहीं है ये वाली तो थोड़ी प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है, क्योंकि आप बार बार ट्रैप हो जाओ, क्योंकि इसमें बहुत एंट्रीज मिलती हैं भाई, बहुत एंट्रीज। तो एक परफेक्ट एंट्री आपको ढूंढनी है। You have to find just one perfect sweep entry और scope entry, you can say anything, because but entries आपको बहुत मिलेंगी, सबको इग्नोर करके you have to find one perfect. Okay, I think you understand what is scope entry. So but if you are course member, you will get the ebook for free, you can check that. Okay, I have explained the, about this there. But if you are not course member, you can buy it in 399, you will get it. I have explained. Let me show you the glimpse of ebook. Okay, where is my ebook? Saved matches I have saved here, I think. See this one. How to open this? See, this is something, wait. See, this is the content here. What is SMC? Every, each and every, सारे के सारे टॉपिक्स कवर्ड हैं इसमें, कुछ भी नहीं है। अगर किसी ने मुझसे पूछा था क्या supply demand पूछा था शायद। So you will get it here. यहाँ मैंने एक्सप्लेन किया है विद माई चार्ट्स एग्जांपल, देख सकते हो आप, कलर से ही समझ जाओगे किसके चार्ट्स हैं ये, ठीक है। और ये स्ट्रक्चर जैसे ड्रॉ करने से ही समझ जाओगे किसके स्ट्रक्चर हैं ये, ठीक है। तो उतने समय से फॉलो कर रहे हो, आपको तो खैर पता ही होगा मैं किस तरीके से चार्ट्स ड्रॉ करता हूँ। You will get each and everything here, each and everything with explanation plus charts. So ये चेक कर सकते हो अगर किसी को कोई भी टॉपिक में डाउट आता है तो, ठीक है। बाकी कोई डाउट है दोबारा SMC से रिलेटेड आप पूछ सकते हो।
हाँ गौरव भाई, गौरव भाई ये ई बुक का gone through this e book और वहाँ एक टॉपिक का रहा था कि वो डेज लिक्विडिटी,
हाँ हम्म हाँ, डेज लिक्विडिटी,
जैसे कि आपने कहा कि वो 15 day minutes, first 15 minutes candle high low और 1 hour first 1 hour candle high and low are generally the day's liquidity.
हाँ, यस, hmm हम्म
पर यहाँ कंफ्यूजन यही है कि even while we mark the first 15 minutes candles day high low, which is supposed to be uh, liquidity zones, uh, but uh, price behavior तो वैसे लिक्विडिटी को रिस्पेक्ट करके तो नहीं है।
हम्म हम्म
कभी कभी ऐसा भी होता है कि डेज हाई is breached और डेज लो is breached, तो in what sense you are actually calling it a liquidity zone?
Wait,
Days liquidity, 15 minutes, first 15 minutes candle liquidity or first 1 hour candle ka liquidity by marking the highs and the lows.
hmm
And uh, what you're trying to suggest is ki uh, most of the stop loss orders are resting above these highs and uh, below the lows.
Yes,
So uh, किस तरह respect uh, price कैसे ये liquidity को respect कर रहे हैं? Because uh, there are times when the, the you know when the high is broken, uh, it continues to move high.
hmm
When the low is broken, it continues to move low.
hmm
In what sense it's actually liquidity? Uh, आप इसको, uh, why are you calling it a day's liquidity?
wait, I will explain this. Okay, so I will try to bit explain bit in Hindi only because I am more fun comfort comfortable. Okay, so try to understand. अगर कुछ समझ नहीं आता है तो you can ask me. Okay, Satyajit भाई.
Ji ji please carry on.
Okay, okay. So why I mark this days high or days low candle? Okay, this is very very important to mark because अगर see in this case, this was our Friday 1 September. This is I think not 50, first 15 minute. This is first 15 minute. Which one? This one. See, this is high of first 15 minute candle And this is the low of first 15 minute candle. What I want to say, अगर मैं क्या ट्रेड करना प्रेफर करता हूँ, देखो अगर प्राइस कुछ ऐसे मूव करे, सी दिस, प्राइस कुछ ऐसे मूव करे, ठीक है, ऐसे, एंड इट टुक और you can say it grabbed day's low liquidity, day's low liquidity लेने के बाद डेज हाई ब्रेक कर दे, उसके बाद हमको कोई ट्रेड मिले बुलिश साइड के लिए, तो it will be a very very perfect entry. Because, because price ने यहाँ पर क्या किया, थोड़ा सा दिमाग ला के देखो इस चीज़ में, ठीक है, प्राइस ने डेज लो, डेज लो की लिक्विडिटी, इसका मतलब जो बुलिश साइड जा रहे थे उनके स्टॉप लॉसेस लिए। अगर मान लो जो डेज लो के एस के नीचे एस एल रख के बुलिश साइड की ट्रेड्स प्रेफर कर रहे थे उनके स्टॉप लॉसेस लिए, तो इस केस में यहाँ पर यही होता है, डेज लो की लिक्विडिटी या आप कह सकते हैं स्टॉप लॉसेस लिए, उसके बाद डेज हाई को ब्रेक किया, ठीक है, जितने ही बायर्स थे सबके स्टॉप लॉसेस ऑलरेडी ट्रिगर हो चुके हैं, उसके बाद डेज हाई ब्रेक होता है, डेज हाई ब्रेक होने के बाद हमको एंट्री मिलती है बुलिश साइड के लिए, तो वो बहुत परफेक्ट एंट्री बनेगी, बहुत परफेक्ट एंट्री, ठीक है। बट इन सम केसेस ऐसा नहीं होता है, ठीक है। मान लो इस केस में यहीं पर ऐसा हुआ था, यहाँ पर आप देख सकते हो जो डेज हाई है वो ब्रेक हो गया, डेज हाई ब्रेक हो गया। अब डेज हाई देखो ये नेक्स्ट ग्रीन कैंडल ने इसको ब्रेक कर दिया, तो इस केस में हम दोबारा जाना तो हमको बुलिश ही है। क्यों? क्योंकि प्राइस बता रहा है कि मार्केट ने डेज हाई, आज के दिन का हाई तोड़ा है और मार्केट बुलिश जाएगा मोस्ट प्रोबेबली, अगर कोई ऊपर सप्लाई या डिमांड स्ट्रॉन्ग नहीं है तो। तो ठीक है, तो इस केस में बुलिश ही जाना है। अब छोटे टाइम फ्रेम में जाके स्ट्रॉन्ग लिक्विडिटी फ्री जोन्स को ट्रेड कर सकते हैं। जैसे आपको मेरा एंट्री मॉडल मोस्ट प्रोबेबली ज़्यादातर सबको पता है, ठीक है, तो मैं प्रेफर करता हूँ हमेशा लिक्विडिटी ग्रैब और sweep with imbalance. Imbalance is very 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 necessary because imbalance show करता है इनएफिशिएंसी ऑफ जोन। अगर प्राइस लिक्विडिटी ग्रैब कर रहा है तो क्या इस केस में क्या कर रहा है, इस केस में ये कर रहा है कि स्टॉप लॉसेस ले रहा है या पेंडिंग ऑर्डर्स ले रहा है। तो let's take an example, 100 orders का मान लो कोई रैली चल रही है, अगर उसमें 50 स्टॉप लॉसेस ऐड हो जाए तो 150 की रैली बन जाएगी। अब 150 की रैली बनेगी, एग्जांपल ले लो कि प्राइस 100 की रैली से चल रहा था, स्टॉप लॉसेस लिए 150 हो गया, तो कितनी तेज मूव आना चाहिए, तेज आना चाहिए मूव। तो वही एग्जांपल मैं देना चाहता हूँ आपको, अगर कोई भी लिक्विडिटी ग्रैब होती है, स्वीप होता है, उसके बाद अगर इम्बैलेंस नहीं है तो वो एक ट्रेडेबल जोन नहीं बनेगा, क्योंकि लिक्विडिटी लेने के बाद भी अप मूव नहीं आया। अब इस केस में आप देखो यहाँ पर हमारी एंट्री बनेगी, प्राइस ने लिक्विड डेज हाई ब्रेक किया है, ये इस केस में देखो डेज हाई ब्रेक कर दिया है, सबको दिख रहा है डेज हाई ब्रेक हो गया, तो मार्केट को जाना ऊपर ही है। डेज लो लिक्विडिटी के लिए मार्केट अब नीचे नहीं आएगा मोस्ट प्रोबेबली, क्योंकि बहुत ज़्यादा नीचे मूव है और मार्केट में बुलिशनेस दिख रही है, और प्रीवियस जो हाई था वो भी ब्रेक हो गया है, ये देखो प्रीवियस जो हाई था वो भी ब्रेक हो गया है, डेज लो था हाई था वो भी ब्रेक हो गया है। तो इस केस में लिक्विडिटी ग्रैब जोन, ये देखो प्रॉपर आपको, अगर आप इस एंट्री मॉडल मेरी जानते हो तो आप ये जोन ट्रेड करोगे। ये मेरा लिक्विडिटी का लो था, प्रीवियस लो था, इसने लिक्विडिटी ग्रैब करी है, उसके बाद इम्बैलेंस जो मेरे को चाहिए वो मिला है। लिक्विडिटी ग्रैब करी है तो ऑफकोर्स लिक्विडिटी ग्रैब करेगा तो स्ट्रॉन्ग अप मूव आना चाहिए। उस केस में यहीं पर यही हुआ, लिक्विडिटी ग्रैब करने का स्ट्रॉन्ग अप मूव आया, तो this zone will be my tradable zone now. ये देखो, this zone will be my tradable zone now. Break of structure किया है, डेज हाई ब्रेक किया है, लिक्विडिटी ग्रैब करी है, ऊपर से इम्बैलेंस दिया है, तो this is the entry and we got the entry. अब कैसे एंट्री करते हैं, क्या करते हैं, ये तो मैंने बता दिया, बट मैं इसको मार्क क्यों करता हूँ डेज हाई डेज लो को, आखिर क्या रीज़न है? देखो इसका सिंपल सा रीज़न है, अगर डेज हाई या डेज लो के नीचे कैंडल ब्रेक नहीं करती है करती है किसी भी दिन, तो मैं ट्रेड नहीं करूंगा, बिकॉज मार्केट में कोई भी ट्रेंड क्लियर नहीं है, मार्केट में कोई भी स्ट्रक्चर क्लियर नहीं है। ठीक है, आई होप आप समझ रहे हो मैं क्या कह रहा हूँ। मार्केट अगर डे फर्स्ट फिफ्टीन मिनट कैंडल के अंदर ही ट्रेड करता रह जाता है पूरे दिन, तो मार्केट में कोई ट्रेंड ट्रेंड क्लियर नहीं है। बट अगर मार्केट में ब्रेक डेज हाई ब्रेक होता है तो ये हमें अज्यूम कर सकते हैं कि मार्केट ऊपर जाएगा, या डेज लो ब्रेक होता है तो हम अज्यूम कर सकते हैं मार्केट नीचे आएगा। बट इस केस में ईजी समझ में आ रहा है कि मार्केट कहीं भी जा सकता है, डेज हाई भी सिक्योर है, डेज लो भी सिक्योर है। ठीक है, अब डेज लो की लिक्विडिटी मतलब डेज बायर्स के सारे स्टॉप लॉस जो पहले ही यहाँ से ही बाय कर चुके हैं, ठीक है, वो डेज लो के नीचे स्टॉप लॉस लगाएंगे, उनके स्टॉप लॉसेस लेता है, ऊपर जाता है। तो इस केस में बुलिश एंट्री हम ट्राई कर सकते हैं। अगर डेज हाई लेता है तो उसका मतलब सेल जो कर रहे थे यहीं से उनके स्टॉप लॉसेस लेके प्राइस नीचे जा रहा है, तो सेल के एक स्ट्रॉन्ग हमको जोन देखने को मिल सकता है। तो ऐसे करके कुछ ट्रेड किया जाता है days high days low liquidity को। आई होप आपको ये समझ आया होगा कि क्या मैं एक्सप्लेन करना चाहता हूँ।
नहीं, और कोई समझ में आ गया अभी। Thank you so much.
Okay okay, no problem भाई, नो प्रॉब्लम। और किसी को कोई डाउट कोई भी टॉपिक पे? ठीक है, और स्विंग ट्रेडिंग का करने वाले थे, स्विंग ट्रेड कैसे करते हैं, ठीक है। इरफान भाई का शुरू में ही डाउट आ गया था, इस डाउट को हम ले लेते हैं। अब ऑनेस्टली स्विंग मैं बताऊंगा, जो मैंने अपनी ट्रेडिंग करियर की शुरुआत करी थी वो स्विंग से करी थी, मैंने इंट्राडे से नहीं करी थी, क्योंकि जो मैंने फर्स्ट टाइम स्मार्ट मतलब स्मार्ट नहीं, ठीक है, फर्स्ट टाइम ट्रेडिंग करना सीखा था वो मैंने स्विंग से सीखा था। मुझे ऑनेस्टली बताऊं इंट्राडे पता ही नहीं था क्या होता है, मुझे सिर्फ स्विंग पता था। क्यों पता था? क्योंकि मैं फॉलो करता था इंस्टाग्राम में, मैं नाम नहीं लूँगा, ठीक है, मैं फॉलो करता था तो वो सिर्फ स्विंग करते थे, तो मेरे को स्विंग ही पसंद आई ऑटोमेटिकली। वो हो जाता ना, जो आप देखो वो आपको पसंद आ जाता है, तो मेरे को स्विंग पसंद आई तो मैंने स्विंग सीखा, ठीक है, बहुत ही परफेक्ट। और मैं अभी भी थैंक गॉड करता हूँ कि यार मैंने वो सीखा, बहुत परफेक्ट स्ट्रेटजी, डिमांड सप्लाई की स्ट्रेटजी है, but not SMC, smart money concept नहीं है स्विंग में मेरी। मैं smart money concept daily time frame से ऊपर यूज़ ही नहीं करता हूँ।
ये नहीं कह रहा हूँ मैं वो चलती नहीं है, वो चलती नहीं है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ। बहुत perfectly smart money concept work करती है इसमें भी, ठीक है, स्विंग में भी। बट मैं पर्सनली नॉर्मल अपनी जो स्ट्रेटेजी है demand सप्लाई की है, वो आपको बहुत ईजीली समझ आ जाएगी, बहुत ईजीली, क्योंकि वो है तो सेम, ठीक है। demand सप्लाई पे एंटर करना है, बट लिक्विडिटी वगैरह वर्क नहीं करेगी most probably daily time frame में, क्योंकि देखो लिक्विडिटी होता क्या है, to trap any early buyers, early sellers, और you can say कि किसी के स्टॉप लॉसेस लेना या you can say pending orders लेना। छोटे टाइम फ्रेम में ये चीज़ बहुत परफेक्टली वर्क करती है, लोग स्टॉप लॉस लगा के बैठे रहते हैं। बट आप अज्यूम करो आपको डेली में ये सितंबर 2022 की एंट्री अब मिलती है, तो आपको लगता है इसके लिक्विडिटी ये लेगा, यहाँ पर अभी भी स्टॉप लॉसेस होंगे? You think कि ये दो साल पुराने स्टॉप लॉसेस अभी भी यहाँ पर पेंडिंग होंगे? इतना खुद अज्यूम करके देखो, ये होगा नहीं होगा, मोस्ट प्रोबेबली ये नहीं होगा, ठीक है। तो मोस्टली जो लिक्विडिटी टॉपिक है वो मेरे को लगता है डेली में वर्क नहीं करता है। अब this is my personal approach, ठीक है, मैंने ज़्यादा बहुत बैक टेस्ट किया भी नहीं है, क्योंकि मैं ऑलरेडी पहले ही करता था तो मैंने ज़्यादा बैक टेस्ट किया भी नहीं है, ठीक है। तो आप ये खुद ट्राई कर सकते हो, क्योंकि आप खुद सीख चुके हो, तो अपनी स्ट्रेटेजीज ट्राई करो, खुद डेवलप करो, एक एक परसेंट या दो दो परसेंट पर्सनल कुछ ऐड ऑन करो स्ट्रेटेजीज में, वो वर्क करेगी, ठीक है। हंड्रेड परसेंट मेरे जैसा कॉपी करोगे तो ठीक है वर्क करेगी, क्योंकि मेरी करती है तो आपकी भी करेगी, बट थोड़ा थोड़ा ट्राई करो ऐड ऑन करने का, ठीक है। जैसे ऐड ऑन करने है, जैसे मेरा स्कै वो है, क्या कहते हैं, ग्रैब एंट्री, स्वीप एंट्री, वो थोड़ा बहुत उसमें ऐड ऑन है, ठीक है। वो प्रॉपर किसी ट्रेडर का कॉपीड नहीं है, या जहाँ से मैंने सीखा है वहाँ से कॉपीड नहीं है, बहुत चीज़ें मेरी ऐड ऑन है, ठीक है। तो जो डेली है इसमें मैं ट्राई तो वही करता हूँ, ग्रैब स्वीप जोन्स ऐसे ही कुछ ट्रेड करना, ठीक है, ट्राई तो मैं वही करता हूँ। जैसे मैं आपको कोई ट्रेड दिखाता हूँ अपनी, देखो इस केस में, इस केस में मैंने, आप अगर अज्यूम करोगे या देखोगे तो मैंने क्या चीज़ किया है, इम्बैलेंस। भाई इम्बैलेंस में कोई भी चार्ट देखूं, कोई भी मंथली क्यों ना देखूं या हाफ ईयरली, ईयरली क्यों ना देखूं, imbalance is very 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 important in swing also. अगर इम्बैलेंस नहीं है तो ट्रेड ही नहीं है, ये समझ लो। मैं इन माई लैंग्वेज इम्बैलेंस नहीं है स्विंग में, स्पेशली स्विंग की अभी बात कर रहा हूँ, नहीं है तो ट्रेड ही नहीं है। इस केस में लास्ट अनमिटिगेटेड demand मार्क किया है। अब demand मार्क करने का तरीका है मेरा, ठीक है, मैं ऐसे demand मार्क नहीं करता हूँ स्विंग में। अगर मैं आपको बताऊँ तो मैं नॉर्मली demand मार्क नहीं करता हूँ कि कोई भी मेरे को ग्रैब जोन मिल गया, कोई भी स्वीप जोन मिल गया, मार्क कर लिया, नहीं। जो मेरे जोन्स होते हैं ऑन स्विंग, SMC नहीं है अभी भी मैं बता रहा हूँ, ध्यान रखना, ठीक है। तो थोड़ा डिफरेंट आपको लगेगा। कभी भी मेरे जोन्स को एक बार आप बस देखो, मेरा ये दो ब्लैक कैंडल्स और एक ग्रीन कैंडल मार्क करिए इस केस में, ठीक है। जस्ट इसको अज्यूम करो और आपको दिखाता हूँ जो जोन्स मार्क होंगे, ठीक है। इस केस में मैं जो जोन मार्क करूँगा यहाँ पे करूँगा इस कैंडल को, ठीक है, और इसके ऊपर मेरा कोई जोन इतना कुछ खास नहीं है, तो आप अज्यूम करना, मैं जोन आप खुद में ऑब्जर्व करो। ये मैंने यहाँ पर फुल ब्लैक कैंडल मार्क करी है, ठीक है। तो ये शायद मेरा डेली का जोन है क्योंकि वीकली का नहीं है ये। हाँ देखो डेली में मैंने ये ब्लैक कैंडल मार्क करी है, क्यों मार्क करी है, जस्ट इसको अभी देखे रहो, बाद में आपको खुद समझ में आएगा, ठीक है। ये देखो इस केस में मैंने कहाँ मार्क किया अपना जोन, इस केस में मैंने ये मार्क किया है यहाँ पर, ये मैंने ये दो ब्लैक, एक ग्रीन एक ब्लैक, दो कैंडल्स मार्क करी हैं। अज्यूम कर दे, बस देखो क्या मार्क किया है मैंने, ठीक है। इस केस में शायद डेली का जोन होगा या कोई, क्योंकि यहाँ पर कुछ नहीं है। हाँ डेली का जोन है, ठीक है। ये देखो इस ग्रीन कैंडल को देखो, ये जो मैंने जोन मार्क किया है, ठीक है। तो मैंने क्या मार्क कर रहा हूँ इन केसेस में, मैं क्या जोन्स मार्क कर रहा हूँ। एक चीज़ अगर आपको बहुत कॉमन दिखेगी हर जोन में मेरी, ये कि विक पार्ट जो बॉडी का होता है, विक पार्ट जो कैंडल का होता है या मेरे demand या सप्लाई का होता है, वो 50% कैंडल से ज़्यादा होता है। ध्यान से समझना, जो इस केस में है 70% विक पार्ट है कैंडल का और 30% बॉडी पार्ट है, या 20% बॉडी पार्ट 80% विक पार्ट, ठीक है। अब इस केस में देखो, ये मेरी कैंडल है, इसमें विक ज़्यादा है, इस ब्लैक कैंडल को देखो, ये वाली, इसमें विक ज़्यादा है, बॉडी कम है, तो ये ऐसा जोन मार्क होगी मेरी, ये मेरी ऐसा जोन मार्क होगी। अब ये ग्रीन कैंडल है फुल, इसको मैं मार्क नहीं करूँगा, बॉडी पार्ट ज़्यादा है, विक पार्ट कम है, ठीक है, विक पार्ट कम है, बॉडी पार्ट ज़्यादा है, तो इस केस में ये मेरी मार्क यहाँ पर नहीं होगी। मेरे जोन्स वही मार्क होंगे जिसमें विक पार्ट ज़्यादा हो, बॉडी पार्ट कम हो, प्लस सबसे इम्पोर्टेंट इम्बैलेंस हो। इम्बैलेंस है इस जोन पे, ध्यान से देखो, ठीक है। कोई भी demand ट्रेड कर लो मेरा, कोई भी demand देखो, ये demand है, इम्बैलेंस है, ठीक है, कोई भी demand, ये देखो demand जिसमें बॉडी पार्ट कम है, विक पार्ट ज़्यादा है, ठीक है, वो मेरा मार्क हुआ है। खैर यहाँ पर तो डेली में हुआ है, बहुत परफेक्ट demand मार्क हुआ है, ये देखो, ठीक है। विक बॉडी पार्ट बिल्कुल है ही नहीं, विक पार्ट बहुत है और इतना स्ट्रॉन्ग इम्बैलेंस, जितना ना स्ट्रॉन्ग इम्बैलेंस ऐसी कैंडल के बाद वो मेरा जोन है, ठीक है। ये देखो यहाँ पर खैर मेरा कोई जोन मार्क नहीं था, बट मैंने इसके लिए वेट कर रहा हूँ यहाँ पे ये वाला, ठीक है। अब मैं आप खुद समझ जाओगे, मैं बताने की ज़रूरत नहीं है, इम्बैलेंस आपको दिख रहा है। इसको कहते हैं rally base drop, sorry drop base rally है ये, ठीक है। ड्रॉप पड़ता है, ये देखो ड्रॉप मतलब नीचे आया, बेस रैली, ठीक है। और एक और इम्पोर्टेंट बात, जो क्लोजिंग कैंडल होगी मतलब रैली कैंडल होगी, वो ड्रॉप कैंडल से अबव क्लोज होनी चाहिए। ये देखो इसके ऊपर क्लोज्ड है, ठीक है। तीन candle D B R R B R, rally base rally ये होता है, रैली एक जोन बना बीच में, फिर रैली इसके ऊपर क्लोज होनी चाहिए रैली बेस के, ठीक है। अब ये रैली बेस के एग्जाम्पल हैं, बहुत एग्जाम्पल्स हैं, वेट करो। ये देखो यहाँ पर देख लो रैली बेस का एग्जाम्पल, ये जोन मार्क होगा, ये क्या हुआ यहाँ पे, रैली बेस रैली, ठीक है, ऐसे करके। अब ये आपको इतना अच्छे से समझ में नहीं आएगा क्योंकि मेरा कंसेप्ट ही नहीं है, मैं smart money concept ही सिखाता हूँ, क्योंकि मैं ऑलरेडी ट्रेड अब स्मार्ट मनी से करता हूँ। स्विंग जो है मेरा पार्सल बन चुका है। सेटअप्स मिले तो एंट्री ले ली, वरना मेरा ऐसा नहीं है कि दिन भर स्विंग के लिए ही बैठे रहूँ या analysis करते रहूँ। सेटअप्स मिले तो ट्रेड कर लिया, वरना अब मेरा जो प्रॉपर जो वर्क करता है वो smart money concept ही करता है। बट जस्ट बता रहा हूँ, देखो ड्रॉप बेस बना, रैली बना। ड्रॉप क्यों बना है ये कैंडल? ड्रॉप इसलिए है क्योंकि बॉडी पार्ट 50% से ज़्यादा है। रैली और ड्रॉप जो बेस नहीं, एक्सपेक्ट बेस कोई भी कैंडल हो पीछे या आगे की, वो 50% बॉडी पार्ट ज़्यादा होना चाहिए, लेकिन बेस में 50 पार्ट बॉडी पार्ट कम होना चाहिए। पर ये चीज़ें आप थोड़ा समझ लो, थोड़ा प्रॉब्लम होगी मुझे भी एक्सप्लेन करने में, क्योंकि मैंने ये टॉपिक्स कभी एक्सप्लेन किए नहीं किसी को।
इसमें इसमें नीचे वाला जोन क्यों नहीं हुआ?
कौन सा
हाँ वो अभी जो हाँ ये ये वाला जोन यहाँ पे जो हाँ इसके नीचे वाला जोन ये हाँ
ये कहाँ है, कहाँ है ये जोन क्यों बनेगा, नहीं
ड्रॉ
क्यों बनेगा?
ये हमसे तो यहाँ मार्केट जब यहाँ आएगी तो यहाँ पे तो ये लेने आएगी ना लिक्विडिटी।
नहीं नहीं, ये चीज़ रॉन्ग है। अभी मैं बता रहा हूँ smart money concept ये है ही नहीं स्विंग, तो आप फिर भी थोड़ा उस पर लेके जा रहे हो।
ओके।
देखो ये कॉमन है, आप क्या लगभग 99 अभी जो मीट देख रहे हैं वो ही लेके जा रहे होंगे स्मार्ट मनी कंसेप्ट इसमें, बस ये है ही नहीं ऐसा, ठीक है। ये नॉर्मल डिमांड सप्लाई ट्रेडिंग है with drop based rally, rally based drop, बहुत चीज़ें इसमें हैं, बट आपको बहुत ईजिली ये समझ में इसलिए आएगा क्योंकि इम्बैलेंस आपको पता है क्या होता है, ठीक है।
तो
और आपको पता क्या चीज़,
गौरव भाई, आप ये स्विंग पे
हम्म
आप ये जो एंट्री जो लेते हो वो क्या रिवर्सल पैटर्न पे लेते हो या कंटिन्यूशन पैटर्न पे?
हम्म
जैसे rally rally base rally base पे demand zone होती है और ड्रॉप बेस ड्रॉप पे भी एक सप्लाई जोन होती है।
नहीं इसमें नहीं नहीं हम्म हम्म
तो आप जो एंट्री लेते हो वो क्या rally based drop and drop based rally, यानी कि रिवर्सल आप एंट्री लेते हो या कंटिन्यूशन पे एंट्री लेते हो?
नहीं इसमें देखो कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं, ना कंटिन्यूएशन पे ना रिवर्सल पे, कुछ भी नहीं।
मैं अच्छा।
स्विंग हमेशा किया जाता है, ये मैं अभी की आपकी बात नहीं कर रहा हूँ, ये हमेशा कोई भी ट्रेडर की स्विंग कभी भी पैटर्न्स पे नहीं ट्रेड किया जाता है, कंटिन्यूएशन रिवर्सल इन पे नहीं किया जाता है, ठीक है, क्योंकि ये ऑलरेडी जो हायर टाइम फ्रेम से ये ट्रेंड बताते हैं, ठीक है। ये किया जाता है स्विंग हमेशा ट्रेड सेक्टर्स पे, ओनली ऑन सेक्टर्स। स्विंग बस सेक्टर्स पे ट्रेड किया जाता है। अब सेक्टर्स पे ट्रेड किया जाता है, इसका मतलब क्या है? कुछ भी कहीं भी भाई कहीं भी मेरे को ये जोन बहुत स्ट्रॉन्ग दिखा है, खैर एम्फेसिस में यही जोन है, मेरे को ये बहुत स्ट्रॉन्ग जोन दिखा है, तो इस केस में मुझे कोई मतलब नहीं ट्रेंड क्या चल रहा है, क्या कुछ चल रहा है, कुछ मतलब नहीं। बस जब मेरा डिमांड पे प्राइस टैप करेगा, एम्फेसिस डिमांड पे टैप करेगा, तो मेरा निफ्टी आईटी DEMAND पे होना चाहिए, बस मैं इतना जानता हूँ। और यही होता है if you are trading swing. अगर आप स्विंग ट्रेड कर रहे हो तो अगर आप कोई भी जोन ट्रेड कर रहे हो, वीकली जोन में ट्रेड कर रहा हूँ, तो जब वीकली में मेरा एम्फेसिस में जोन टैप करेगा प्राइस, तो निफ्टी आईटी भी जोन में होना कंपलसरी है, वरना ट्रेड नहीं लूँगा। बट ठीक है, ये प्रॉपर DEMAND SUPPLY पे काम करता है ये वाला कंसेप्ट, इसमें कुछ भी और एड ऑन नहीं है। ठीक है, जैसे एग्जांपल ले लो ब्रिटानिया, मेरा एंट्री टैप होने वाली है। इस केस में क्या था, ये तीन कैंडल्स जो आप देख रहे हो, जो मेरी जोन बनी है, ये तीन कैंडल्स, ये मेरी तीनों की तीनों बेस कैंडल्स हैं। ठीक है, तीनों के तीनों सब में 50% बॉडी पार्ट ज़्यादा है, बट ये उतना कुछ खास स्ट्रॉन्ग जोन है नहीं, क्योंकि मेरे को बेस कैंडल जो मतलब ड्रॉप कैंडल है वो भी कुछ खास नहीं लगी, तो अभी भी मैं इसमें वेट ही कर रहा हूँ। ठीक है, अगर बहुत strong FMCG sector support करते हो शायद ट्रेड ले लूँ, वरना मैं जस्ट वेट कर रहा हूँ इसमें। ठीक है, ये देखो डेली में क्या है इसमें।
भाई जो आपने परसों एंट्री ली थी ना उसका एग्जांपल दिखाओ ना।
अब रेडिकॉन, हाँ रेडिकॉन में एंट्री ली थी, वो ही देख लो, बहुत परफेक्ट एंट्री है।
हाँ।
अभी तक मैं क्या बता रहा था, अगर आप इस जोन को देखोगे, इस ब्लैक कैंडल को, तो आपको समझ में आ जाएगा जो अभी तक मैं बता रहा हूँ। क्या बता रहा हूँ मैं अभी तक, अगर आप इस जोन को देखो, बस जो मैं अभी तक बता रहा हूँ आपको वो यहाँ पर यूज़ हुआ है। ड्रॉप, ब्लैक कैंडल ड्रॉप है, बॉडी पार्ट जो है वो 50% से ज़्यादा है विक पार्ट से। ठीक है, तो ड्रॉप कैंडल बन गई। बेस कैंडल बॉडी पार्ट कम होना चाहिए, विक पार्ट 50% से ज़्यादा होना चाहिए।
लेकिन भाई वो आपने फुल कैंडल भी मार्क कर सकते थे ना?
बेस कैंडल नहीं, फुल मैं इसमें बॉडी पार्ट से स्टार्ट करता हूँ, बॉडी की हाई से। हाँ, फुल कैंडल मार्क कर सकता हूँ, मैं कंफ्यूज नहीं करूँगा आप लोगों को ज़्यादा। ठीक है, मैं आप लोगों को कंफ्यूज नहीं करूँगा, फुल कैंडल मार्क हो सकता है, वेल एंड गुड। ठीक है, अब ये सुनो सुनो सुनो, सेक्टर रेडी को जिसका सेक्टर नहीं मिल रहा छोड़ो, अल्कोहलिक सेक्टर है, देखी होगी मैजिक मोमेंट्स बियर सबने, क्या होता है जो बियर होती है जो भी होती है, क्योंकि मैं ड्रिंक नहीं करता मुझे इतना पता नहीं है, बट मैजिक मोमेंट्स सबने सुना होगा, फेमस है।
और इसका इसका सेक्टर भाई, इसका सेक्टर
मैजिक मोमेंट्स क्या होता है वो, मैजिक मोमेंट्स देखो ना, अरे आप देख फोटो देख के समझ जाओगे, लगभग सबने देखी होगी वो। अरे यार डेट ऑफ बर्थ क्यों मांग रहा है, ये देखो आप समझ जाओगे। ये मैजिक मोमेंट्स 8 PM दिख रही हैं, ये लगभग सबने देखी होंगी, मिलती हैं करके, वो इसी की तो है, रेडिको कंपनी की।
जी जी।
ठीक है, तो अल्कोहलिक सेक्टर एक तरह के मैकडोवल्स जैसे है, मैकडोवल्स है एक, ठीक है, वही सेक्टर है, तो इसका सेक्टर बहुत टफ है ढूंढना। ठीक है, तो नो प्रॉब्लम, जोन स्ट्रॉन्ग मिलता है, ट्रेड कर लो। इसमें वैसे भी उतना कुछ सेक्टर सपोर्ट आएगा क्योंकि ये लो वॉल्यूम स्टॉक्स हैं। ठीक है, तो इसमें मैंने बेस कैंडल, अब इसका मैं एग्जांपल दिखाता हूँ। अतुल था कौन सा, मेरा एक बहुत ज़बरदस्त ट्रेड मिस हुआ, अतुल ही था यार, वो बहुत ही गंदा मिस हुआ। अतुल था क्या, और कौन सा था बहुत ज़बरदस्त ट्रेड एक मिस हुआ था मेरे से, अतुल ऑटो था ऑटो। ये देखो अब इस केस में मैंने क्या किया है, अब मैं आपको जोन दिखाऊंगा बहुत इजीली समझ जाओगे। ये देखो इस केस में base drop candle, basis base क्या बनाई है मैंने, जिसमें 50% बॉडी पार्ट कम है, बॉडी पार्ट मतलब 50% से कम है, और drop candle imbalance rally candle, ठीक है। इस केस में अगर बट इस केस में मेरे को फुल ये मार्क करना चाहिए था, तो ये एंट्री होती, तो ये क्या एंट्री है भाई देखो जरा, बट थोड़े से मिस हुआ था। और एक बहुत ज़बरदस्त एंट्री दिखाता हूँ जो मेरे को 2-3 महीने से पहले से फॉलो कर रहे हैं उनको पता होगा, और आप कैंडल देखोगे आपको पता लग जाएगा। ये देखो वीकली बताइए, देखो प्रॉपर बेस कैंडल, उसके बाद रैली देखो भाई क्या रैली आई है, क्या रैली है इस बेस के बाद, और कितना परफेक्टली जील में तो बहुत ज़्यादा हाई रिटर्न बुक किया था अगर आपको याद हो तो, कि 66% मूव है, ये जून में टैप हुआ था, ठीक है। वेट ये देखो, अरे सेव मैसेज है, I am very bullish in ZEEL. हाँ ये देखो जील वो कितने पे एंट्री है, 173 पे। जील का चार्ट कहाँ है, ये देखो 173 पे एंट्री लेके क्या मूव आया है, ये देखो। सेम रेडिको, रेडिको मैंने अब भी होल्ड अब भी डाला है, रेडिको नहीं मैंने एक मेरे ख्याल से नवीन फ्लोरिन भी डाला है ना, ये देखो नवीन फ्लोरिन, देखो बेस कैंडल्स बहुत सारी हैं, अगर आप इसको जूम करके देखो ना, ये देखो एक ड्रॉ ये है मेरी, ठीक है, रैली कैंडल, बेस कैंडल्स 4 हैं जिसमें विक परसेंट ज़्यादा है, ठीक है, तो 4 हैं। उसका जो ड्रॉप बेस मतलब वो रैली कैंडल है बहुत स्ट्रॉन्ग। अब नवीन फ्लोरिन देखो, अभी मेरी एक 90% के आसपास एक्यूरेसी चल रही है इस पर, स्विंग पे, ठीक है, क्योंकि
नवीन फ्लोरीन किसमें आता है? कौन अल्कोहलिक है क्या सेक्टर?
केमिकल्स केमिकल्स हम्म ये देखो नवीन फ्लोरिन का चार्ट देखो, परफेक्ट एंट्री, तो बहुत टाइम ले लिया बट परफेक्ट है, बहुत अच्छा रिटर्न देके जाएगा।
केमिकल।
अब रेडिको होल्ड है, सेम सब में सेम है भाई, drop base rally, rally base drop, drop base drop, सब में सेम है। बेस ड्रॉप नहीं sorry drop base rally, entry triggered, target है मेरा 21%। हुआ तो हुआ, नहीं हुआ तो कोई दिक्कत नहीं है भाई, कोई भी दिक्कत नहीं है, क्योंकि रिस्क रिवॉर्ड जिस हिसाब से बुक कर रहा हूँ तो 2 स्टॉप लॉस 4 स्टॉप लॉस ले लूँ, कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। और सेम बहुत एंट्रीज आने भी वाली हैं, मैं बता दूंगा। ये देखो बहुत ईजीली जो मैं अभी तक समझा रहा हूँ वो बहुत ईजीली आपको यहाँ समझ में आएगा। बेस मतलब अब इसको रैली कैंडल का होगा, ग्रीन कैंडल रैली होती है, रैली छोटी सी ब्लैक कैंडल बेस, उसके बाद रैली, एंट्री ट्रिगर होगी तो मिल जाएगा एंट्री, ठीक है।
निफ्टी आईटी क्यों रखा हुआ है, देखो drop, black candle, base candle, rally candle, entry मिलेगी तो चल जाएगा। सेम एंट्री मॉडल सब में यूज्ड है और बहुत परफेक्टली वर्क भी कर रहा है। अब इसमें वीकली होगा शायद,
और भाई हमें सेक्टर भी देखना है ना?
इंपॉर्टेंट है भाई, वो तो बहुत इंपॉर्टेंट है। सेक्टर बहुत बेरिश है, आप बुलिश, अगर मान लो रैमको सीमेंट्स है, मैं यहाँ पर बुलिश साइड की ट्रेड ले रहा हूँ, बट मेरे को सेक्टर जैसे ही इम्बैलेंस ऊपर को जा रहा है वैसे ही नीचे को आते हुए दिख रहा है सेक्टर पे, तो मैं ट्रेड नहीं लूँगा उसको क्योंकि वो बहुत रिस्की हो जाएगा। ठीक है, तो सेक्टर इंपॉर्टेंट है। ये चीज़ें ट्राई करो, पर्सनली चार्ज भेज देना, ठीक है, तो मैं एक्सप्लेन कर दूंगा। तो अभी मीटिंग एंड ही करते हैं।
एक बार अतुल ऑटो दिखाइए ना, अतुल ऑटो, अतुल ऑटो।
क्या चीज़? अतुल ऑटो कुछ नहीं है उसमें, क्या देखोगे उसमें? अतुल ऑटो वैसे ही मिस हो चुका है ना हमारा। हाँ ये इसमें अगर एंट्री, क्योंकि अतुल ऑटो मैंने शेयर किया है, क्योंकि मैं वही चार्ट ट्रेड करता हूँ जो मैं शेयर करता हूँ, ठीक है। मैं ऐसा कोई बाहर से चार्ट अगर मैं शेयर नहीं, ये देखो, ये देखो ना क्या साफ लिखा है, Atul auto for swing I will enter, but वही है, ये गैप से चल दिया, ये बहुत बड़ी मिस्टेक हो गई मेरे से। चलो कोई नहीं, पर दिक्कत नहीं है क्योंकि इसके नेक्स्ट जील मिल गया हमें, ठीक है। बट अगर बाई चांस ये ट्रिगर हो चुका होता तो इसका मूव देख लो आप, ये देखो, ठीक है। और कोई डाउट किसी को?
हाँ जी गौरव भाई एक चीज बताइए,
हम्म
ये जो स्मार्ट मनी पे हम लोग ऑर्डर ब्लॉक ऑर्डर फ्लो बोलते हैं, it's one kind of it's demand zone ना।
हम्म हम्म
ये तो प्राइस एक्शन ट्रेडर्स जैसे बोलते हैं demand zone and supply zone.
हम्म
In what way, मतलब ये कोई फैंसी टर्म है क्या स्मार्ट मनी कॉन्सेप्ट पे order flow order block?
Yes yes परफेक्ट, बहुत सही समझे।
क्यों? क्योंकि जब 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 मैं ऑर्डर ब्लॉक बोलता हूँ तो उसमें the last bearish candle before a bullish move और बियरिश मूवमेंट भी उल्टा बोलते हैं, last bullish candle before a bearish move.
हम्म
So I I am not too sure कि जब मैं rally rather drop base rally
yes हम्म
पे, पे जब मैं मार्क करूंगा demand zone,
हम्म
the similar मैं ऑर्डर ब्लॉक मार्क करूंगा for a bullish movement last bearish candle, क्या ये दो जोन अलग होंगे?
हम्म
मतलब ऑर्डर ब्लॉक का जो मैं हमने जोन बनाया और जो demand zone based on drop base rally अगर मैं ड्रॉ करूं तो क्या ये दो demand जोन अलग होंगे?
हम्म नहीं, नहीं होंगे ये अलग। demand supply लगभग सब सेम होते हैं।
तो why are you using a, a fancy term like order block and order flow?
Hmm order flow, order block just fancy terms हैं, वो अभी अभी यूज़ हुए हैं, ठीक है। पहले तो लोग demand सप्लाई ही बोलते थे, बट वो अभी अभी बने हैं ये वर्ड्स, तो ये फैंसी वर्ड्स है।
हाँ जी,
Demand supply both are order blocks. Order flows जो रेंज होती है, जैसे एग्जांपल ले लो, ये पूरी एक रेंज है, हमको यहाँ पर ऑर्डर ब्लॉक नहीं मिल रहा तो हम पूरी रेंज मार्क करके चलें, तो ये हमारे लिए ऑर्डर फ्लो है, ठीक है, ये ऑर्डर फ्लो है। क्योंकि यहाँ पर एक नॉर्मल हमने कैंडल जोन नहीं मार्क किया है, हमने बहुत सारी कैंडल्स एक फ्लो मार्क किया है पूरा, तो ये हमारे लिए इस केस में ऑर्डर फ्लो है। तो यही बहुत है दोनों फैंसी टर्म्स। और किसी को डाउट या मीटिंग एंड करते हैं, कोई भी मेरे को अगर डाउट आता है आपको, आप पूछ सकते हो पर्सनली भी और कम्युनिटी में भी। ओके
Thank you.
ओके भाई, ओके, नो प्रॉब्लम, ठीक है।